बॉलीवुड अभिनेता शक्ति कपूर के बेटे siddhanth kapoor ड्रग्स कंजम्पशन से जुड़े एक मामले में मंगलवार को पुलिस के सामने पेश हुए। बेंगलुरु के एक होटल में पार्टी के दौरान ड्रग्स लेने के आरोप में siddhanth kapoor समेत पाँच लोगों को सोमवार को गिरफ्तार किया गया। siddhanth kapoor ने पूछताछ के दौरान पुलिस को बताया कि किसी ने उन्हें शराब और सिगरेट के साथ ड्रग्स दी थी। अभिनेता ने ये भी कहा कि उन्हें ड्रग्स के बारे में कुछ नहीं पता था। siddhanth kapoor ने दावा किया कि उनके ड्रिंक्स में ड्रग मिला हुआ था और उन्हें इसके बारे में पता नहीं था। उन्होंने पुलिस को बताया कि वे डीजे के रूप में पार्टियों में शामिल होने के लिए कई बार बेंगलुरु गए थे। पुलिस ने siddhanth kapoor और उनके साथ गिरफ्तार किए गए चार बाकी आरोपियों के मोबाइल फोन को जब्त कर लिया है और उन्हें डेटा सर्च के लिए भेज दिया है। लग्जरी होटल के मालिक और रेव पार्टी के आयोजकों को नोटिस भेजा गया है। इवेंट कंपनी के प्रतिनिधियों को भी पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है। फिलहाल siddhanth kapoor को ड्रग्स मामले में जमानत पर छोड़ दिया गया है।